Vidisha जिले के गंज बसौदा में Chain Snatching करने वाले आरोपी गिरफ्तार। एक सप्ताह पहले घटना को दिया था आरोपियों ने अंजाम। मंदिर जा रही महिला के गले से सोने की चैन और पैंडल छीनकर भाग गए थे आरोपी। एक आरोपी पर लूट, डकैती और Chain Snatching के जघन्य अपराध दर्ज हैं। नमस्कार, मैं हूं अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। विगत दिवस महिला के जैन मंदिर जाते समय स्टेशन रोड पर अज्ञात आरोपियों द्वारा गले से सोने की चैन और पैंडल लूटने की घटना घटित हुई थी और एडिश्नल एस पी समीर यादव और एस पी दीपक शुक्ला द्वारा घटना स्थल का मुआयना कर आरोपियों पर दस हजार रुपए का इनाम घोषित किया था, जिसका आज पत्रकार वार्ता में खुलासा करते हुए एस पी दीपक शुक्ला ने बताया कि आरोपियों को पकड़ने एस डी ओ पी मनोज मिश्रा के मार्गदर्शन में सिटी थाना प्रभारी संजीव चौकसे, देहात थाना प्रभारी हरि किशन लोहिया, उप निरीक्षक योगेंद्र सिंह परमार, लखन कुमार साहू, सूबेदार आशीष राय, वीरेंद्र पाल, प्रधान आरक्षक पवन जैन, विपिन नायक, आशीष यादव, लायक सिंह, शिव प्रताप सिंह, सरमन साहू की टीम गठित की थी। साक्ष्य एवं मुखबिर तंत्र के आधार पर संदेही पुष्पेंद्र उर्फ घेला प्रजापति एवं अनुराग पंत की तलाश की गई, जिनको ललितपुर उत्तर प्रदेश में मोटरसाइकिल पर कलारी के पास होने की जानकारी मिलने पर उनकी घेराबंदी कर पकड़ा गया और घटना में प्रयुक्त मोटरसाइकिल, चैन, पैंडल जब्त किया गया। एस पी द्वारा बताया गया कि आरोपी कुख्यात अपराधी है और उसके ऊपर लूट, डकैती, Chain Snatching सहित कई जघन्य अपराध पहले से दर्ज हैं। सात दिन के अंदर ही आरोपियों को पकड़ने पर सभी नागरिक द्वारा एस पी दीपक कुमार शुक्ला सहित टीम का सम्मान किया गया। एस पी ने बताया कि इसमें प्रधान आरक्षक विपिन नायक और आशीष यादव का सबसे ज्यादा सहयोग रहा।
फिलहाल में इन्होंने जिला टीकमगढ़, इंदौर, इन सब जगहों पे भी वारदात की थी। टीकमगढ़ से भी ये आरोपी फरार चल रहा है, वहाँ की भी टीम को हमने सूचना दी है। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश में भी इनके कई आपराधिक रिकॉर्ड हैं, कुछ मामलों में इनके पहले के वारंट भी हैं, तो वो सारा भी रिकॉर्ड और पूरी जो इनकी पिछली पृष्ठभूमि है वो हमारी टीम संकलित कर रही है।
अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।